और चले इसी बीच रुक कर लेते हैं अगली खबर के और अस वक्त की अगली खबर मुंबई से हमें मिल रही है धारावी में एक बस में आग लगी है सड़क किनारे खड़ी बस में अच्राना काग लग गई असपास के लुगों में हरकम बच गया प्रतफरी मच गई है लेकिन राहत की बात यह है कि किसी के हता हत होने की खबर सामने नहीं आई है घटना से धारावी में ट्राफिक जम हो गया है और घटना की जुआनकारी मलताई पुलिस प्रिशासन भी मौके पर पहुचा है तो मुंबई से यह खबर आपको बता रहे है जोहाँ पर अचानक एक बस में आग लग गई है धारावी में ये बस खड़ी हुई थी जोहाँ पर एक बस में आख लग गई है आसपास के लुगों में अफरत अफ्री का माहौल है हरकम मच गया घटना की जैसे ही जो है आसपास प्रितक्ष दर्शी मौजूद थे किसी के हतात होने की फिलहाल खबर सामने नहीं आई है ये ज़रूर एक रहात की बात है कि किसी प्रकार की कोई जन्हानी यहाँ पर नहीं हुई है लेकिन घटना से धारावी में ट्रैफिक जरूर जाम हुआ है ये तस्वीरें आप देखिए एक खड़ी बस में अच्छानक आग लग गई है धारावी जो मूबई का धारावी लाग है वहाँ पर ये बस खड़ी हुई थी जोहाँ पर इस बस में अच्छानक आग लग गई और आसपास जो प्रक्षिदर्श्री थे आसपास जो लूब मौजूद थे उनमें जरूर अप्रत अप्रिका माहौल है लेकिन फिलहाल प्रहाद की बाती है कि अभी तक किसी के भी हतात होने की खबर सामने नहीं आई है लेकिन ट्रैफिक जाब जरूर हुआ इस घटना से क्योंकि अच्छानक भीशन आख लगी एक बस में खड़ी भी बस में अच्छानक आख लगी जो से ट्रैफिक जानकी सिटी बन गई है और घटा की जानकाली लगते हैं पुलिस प्रशासन भी मौक के पार पहुँच चुका है और आगे की कारवाई पुलिस प्रशासन ने भी जो है अपनी तरक से शुरू करती है भूंबई से एक खबर आपको बता रहे हैं धराबरी में एक बस में अच्छानक आख लगी है असपास के लूगों में हड़कम बच गया है इसी के हतात होनी के खबर फिलहाल नहीं है ये ज़रूर एक राहत की बात है लेकिन तस्वीरों में आप देख सकते हैं भी शर्ण आगे का चानक खड़ी विवस्त में लगत जाती है उसे जो वहाँ पर मौजूद लोगों